Hello students, welcome to YouTube channel. My name is Abhinav Joshi. तो आज एक शॉर्ट सी वीडियो में आपको समझाना चाहता हूँ कि अभी कुछ ही दिनों में, कुछ ही हफ्तों में ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई से शुरू होने वाले हैं टोक्यो में Olympics. और Olympics से पहले जापान की कैपिटल टोक्यो में एक स्टेट ऑफ Emergency डिक्लेयर कर दी गई है। ये स्टेट ऑफ Emergency क्यों डिक्लेयर की गई, इसका इम्पैक्ट क्या होगा Olympics पे, ये सारी चीज़ों को हम यहाँ पर स्टूडेंट्स समझ लेते हैं। सबसे पहले आपके सामने न्यूज़ रखता हूँ तो जापान के जो नए प्राइम मिनिस्टर हैं, मतलब शिंजो आबे को लोग ज़्यादा जानते हैं, जो नए प्राइम मिनिस्टर उनका नाम है योशीहिडे सुगा। अब तो इनको भी ऑलमोस्ट एक साल हो जाएगा कुछ ही दिनों में। तो योशीहिडे सुगा ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया कि एक स्टेट ऑफ Emergency टोक्यो में अनाउंस की जाएगी, ठीक है। और अभी सिर्फ दो हफ्ते रह गए Olympics में, और उससे पहले स्टेट ऑफ Emergency अनाउंस की गई क्योंकि केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, ठीक है। अब अगर आप इंडिया के कंपैरिजन में देखोगे तो वहाँ पर आपको इतने केसेस नहीं मिलेंगे, ठीक है। आप सोचोगे कि इंडिया के हिसाब से अगर केसेस बहुत ज़्यादा है तो कुछ हज़ारों में, पर नहीं, इतने नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ अभी केसेस कितने हैं। पर जापान ऑलमोस्ट आप कह सकते हो कि कोविड की ना, क्या जापान में चल क्या रहा है कि एक वेव आती है उसको कंट्रोल करते हैं, केसेस नीचे आते हैं, फिर एक वेव आती है, फिर वो रिस्ट्रिक्शन लगा के कंट्रोल करते हैं। तो ये इस तरह से अपनी कंट्री में यहाँ पर कोविड को कंट्रोल कर रहे हैं। केसेस अभी बढ़ रहे हैं तो टोक जब Olympics होगा तब तो और ज़्यादा लोग आएंगे, तब ज़्यादा डर है केसेस के यहाँ पर बढ़ने का। तो इस वजह से एक स्टेट ऑफ Emergency को डिक्लेयर कर दिया गया, ठीक है। तो ये स्टेट ऑफ Emergency में होगा क्या, बार्स, रेस्टोरेंट्स, ठीक है, जहाँ अल्कोहल सर्व की जाती है वो सब बंद हो जाएगा। जो टोक्यो के सिटीजन को एक तरह से जो, जैसे आपको पता है हमारी कंट्री में भी जब लॉकडाउन लगा था तो घर पे रहने की रिस्ट्रिक्शन लग जाएंगी। स्पेक्टेटर्स, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि Olympics में जो स्पेक्टेटर्स को अलाउ किया जाना था, ठीक है, तो ऐसे सोचा जा रहा था कि कुछ स्पेक्टेटर्स को अलाउ कर देंगे पाँच हज़ार दस हज़ार, वैसे तो कैपेसिटी लाखों की भी होती है, पर कुछ स्पेक्टेटर्स को अलाउ किया जाता था, मतलब जो लोग देखने आते हैं गेम्स। पर अब यहाँ पर टोटल एक बैन लगा देंगे, कोई भी स्पेक्टेटर को नहीं बुलाया जाएगा। मतलब कुछ मिनिस्टर्स ये सब तो देखने को मिलेंगे, पर कोई भी एक नॉर्मल स्पेक्टेटर आपको वहाँ पर देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ जापान में केसेस कैसे बढ़े। तो ये दिखाया गया कि कैसे वहाँ पर केसेस शुरू हुए धीरे धीरे, जहाँ पर लाइन थोड़ी सीधी यहाँ पर इन्होंने कंट्रोल किया। बहुत अच्छे से दिखाते हैं कि जापान में कैसे वेव्स आ रही हैं, ठीक है, और ये कैसे अपनी वेव को कंट्रोल करते हैं। केसेस बढ़ते हैं, ये रिस्ट्रिक्शन लगा के वेव कंट्रोल कर लेते हैं, फिर थोड़ी सी चीज़ें खुलती है, फिर केसेस बढ़ते हैं, फिर ये रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं। तो इस तरह से जापान अपने केसेस को यहाँ पर कंट्रोल कर रहा था। पर अगर आप देखो जैसे ये जो सब न्यूज़ है ये एट्थ ऑफ जुलाई की है, तो एट्थ ऑफ जुलाई के हिसाब से देखो तो केसेस बढ़ रहे हैं, ठीक है। अब वहाँ पर केसेस थोड़े बढ़ने शुरू हो गए, जिसकी वजह से टोक्यो और जापान की जो गवर्नमेंट है वो थोड़ा सा यहाँ पर डर रही है कि Olympics से पहले केसेस कहीं और ज़्यादा ना बढ़ जाए, ठीक है। तो फाइनली यहाँ पर अपडेट क्या है, मतलब एक चीज़, एक समरी क्या है, समरी यही है कि अब Tokyo Olympics में आपको कोई भी फैंस नहीं दिखेंगे। अब ये फाइनल हो चुका है कि स्पेक्टेटर्स को अलाउ नहीं किया जाएगा। एक और मीटिंग फाइनल बची है जापानीज गवर्नमेंट की, उसके बाद आप कह सकते हो कि हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाएगा, पर अभी भी ऑलमोस्ट श्योर ही है कि फैंस को Tokyo Olympics में यहाँ पर बिल्कुल भी अलाउ नहीं किया जाएगा। स्टूडेंट्स, I hope ये शॉर्ट सी वीडियो में आपको समझ लगा कि ये जो स्टेट ऑफ Emergency जापान में क्यों अनाउंस की गई है, Olympics पे इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा, क्या Olympics होंगे या कंटिन्यू होंगे या रुकेंगे, ये सब चीज़ें I hope मैंने आपको क्लियर कर दी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो और हम इसको शेयर भी कर सकते हो। Thank you for watching and have a very successful day. Thank you everyone.